Guys welcome to your channels कल AIFF की मीटिंग हुई थी। वहाँ कुछ पॉजिटिव और new suggestion for I league. I league में जैसा कि आप सभी को पता है कि बिडिंग सिस्टम होता है, पर यहाँ कुछ न्यू बिडिंग सिस्टम लेकर AIFF आया है। जैसा कि आप जानते हैं कि AIFF का विजन 247 के तहत AIFF I-league में 2026 तक 14 टीम चाहता है। इसको पूरा करने में यह बिडिंग सिस्टम बहुत मदद कर सकता है। यह प्लान थ्री टीयर में है, जैसे कि फ़र्स्ट टीयर में मेट्रो सिटी है, जैसे कि मैं बता दूं आपको न्यू दिल्ली, बैंगलोर, पुणे, गुरुग्राम, चेन्नई, अहमदाबाद, गुवाहाटी, नोएडा। और टीयर टू में रांची, ईटानगर, जालंधर, लुधियाना, फगवाड़ा, कोयम्बटूर, मंजेरी, तिरुवनंतपुरम, भोपाल, शिलोंग ई यह सिटी हैं। और टीयर थ्री में village and small city with 200 kilometre airport 200 kilometre की एयरपोर्ट तक जो स्मॉल सिटी या गांव वगैरह जो भी हो सकता है 200 किलोमीटर के आसपास एयरपोर्ट से, वह अपनी बिडिंग डाल सकते हैं। वो अपनी बिडिंग डाल सकते हैं। In my opinion tier one cities के लिए गुरुग्राम, नोएडा, गुवाहाटी, पुणे से इनमें से कोई भी एक टीम को देखना चाहता हूँ मैं। टीयर टू से चाहूँगा फगवाड़ा, भोपाल, ईटानगर, शिलोंग, इनमें से कोई। फगवाड़ा से पहले भी जीसीटी टीम होती थी जो इंडियन फुटबॉल में काफ़ी नाम थी, तो मैं चाहूँगा कि वो टीम बैक हो। और टीयर थ्री में से कोई भी हो सकता है। टीयर टीयर वन के लिए बिडिंग वैल्यू है फाइव करोड़, टीयर टू के लिए बिडिंग वैल्यू है ढाई करोड़, टीयर थ्री के लिए बिडिंग वैल्यू है वन करोड़। टीयर वन टीमों के लिए नेटवर्थ मतलब कि इनके टीमों के मालिकों के पास, टीयर वन की टीमों के मालिकों के पास सौ करोड़ रुपए होने चाहिए, टीयर टू के मालिक के पास पचास करोड़ नेटवर्थ होनी चाहिए और टीयर थ्री के टीम के पास चालीस करोड़ होने चाहिए। क्योंकि टीम ले आते हैं ये शुरू में कहीं से करके, फिर इसको सस्टेन नहीं कर पाते हैं ये अपनी टीम को। और इनको जैसे कि आप सभी को पता है कि AIFF सब्सिडी भी देता है, ट्राई ट्रैवल अलाउंस भी देता है, या इन सब टीमों के लिए नहीं मिलेगा जो बिडिंग सिस्टम से आएंगी। और रेलीगेशन की बात करूं तो फर्स्ट टीयर वन और टीयर टू के लिए दो साल तक कोई रेलीगेशन नहीं है और टीयर थ्री के लिए एक साल का के लिए कोई भी रेलीगेशन नहीं है। अगर मैं बात करूँ AFF ने कुछ और बदलाव किए हैं किए हैं I-league को लेकर। Only five five foreign player in squad and only three foreign player in your starting eleven. ये एक बहुत अच्छा कदम है मेरी मेरे नज़रिए में AIFF के द्वारा जो किया गया है, क्योंकि इससे ज़्यादा से ज़्यादा इंडियन प्लेयर को मौका मिलेगा, प्लेइंग टाइम ज़्यादा मिलेगा और वह ग्रो अच्छे होंगे, निखर के काफ़ी अच्छे से आएंगे, जो इंडियन फुटबॉल के लिए काफ़ी अच्छा है। और और एशिया क्वाटा कोटा को ख़त्म कर दिया गया है I-league को लेकर। अब एशियन प्लेयर आपके स्क्वाड में होना ज़रूरी नहीं है। आप four four five foreign player कोई भी ले सकते हो या स्पेनिश, यूरोपियन कहीं से भी उठा सकते हो या साउथ अमेरिकन कैसे भी उठा सकते हो आप। और महत्वपूर्ण बदलाव है AIFF के द्वारा कि minimum five player under twenty two के आपके स्क्वाड में होने चाहिए। ये एक बहुत अच्छा कदम है यूथ के लिए, जो इनको एक अच्छा मौका और एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलेगा यंग प्लेयर के लिए और ज़्यादा कॉम्पिटिटिवनेस वाले मैच ये खेलेंगे और इससे इनको एक अच्छा एक्सपीरियंस और साथ में अपने गेम को डेवलप करने का एक बहुत अच्छा मौका होगा। तो मेरे हिसाब से ये काफ़ी अच्छा।